तो आपको यह पता है fifth last Class में हम लोग लोग ने चौथा चैप्टर जो आपका है 24 वाले राखिक समय करन उसको स्टांट किया था तो आज भी हम लोग 2 वाले समय करन ही पढ़ेंगी उसी को कंटेनीwar क топ ना मत खतने करेंगी जुश का एक Antes हम लोग आज देख लेते हैं काफी इंपॉर्टेंट है जो आपके एक्जाम में वहां से आते रहते हैं तो एक concept हम लोग दूसरे chapter का पढ़नेते हैं ठीक है उसके बाद फिर से जो चौथा chapter हम लोगों ने start किया था उसको continue कर लें जहांसे तीन कुश्चन या दो कुश्चन लाश्टास में कराया गया था उसके आगे से उसको continue करें तो देखिए आज हमें क्या पढ़ने जब हो सकता है अगर मैंने स्क्रीन नहीं दिख रही है अभी थोड़ा दिर वेक कर लीजिए फिर से स्क्रीन वीजिबल होगी तो अब स्क्रीन दिख रही होगी सब्सक्रीन दिख रही होगी ठीक है अब देखिए एक कुश्चन आता है आपके एक्जाम में फैक्टोराइजेशन का मतलब गुनन खंड करने का पास पुछ इस फॉर्म में इसका घात आप बोलोगे तो इसका बोलोगे इसरी धिए तिके तो एसा कोई भी वहपर आपके सामने आज जाए इसका घात दो हो पदो किसंट्या तीन हो जाए तो इसको फैक्टराइज करने का गुनन खट करने का एक मेथड होता है जो मेथड आज आज आपको सिखाया जाएगा तो इसके लिए आप क्या करोगी है इसको इस तरीके से आपको समझना है यहाँ पर मैं लिग रहा हूँ एकस स्क्वाइर प् गुणा करोगी जो भी नंबर मिलेगा यहाँ जो भी आएगा उसको आप दो भागों में तोड़ने का मतलब उसको फैक्टराइज करना है संफिंग इंटू संफिंग में मतलब दो गुननखंड में तोड़ना है और इस तरीके से तोड़ना है कि इसको जोड़कर या घटा कर जोड़कर या घटाकर बी आ जाए तो वह संख्याओं को जोड़कर आपको लाना होगा अगर सी के पहले अगर माइनस साइन तो घटाकर लाना होगा अब आप बोलोगे सर आपने क्या बोला राफिस जीए समझ में नहीं है तो अगर मैं यही चीद उदाहरन से आपको समझाओ तो ज़्यादा बिटल तरीके से आपको समझ में आ जाएगा तो अगर मैं एक कोश्टन ले ले कोश्टन है आपके सामने अगर हमारे पास बोला ज् गुननखंड करना है इसको बोला जाएगा गुननखंड की तो इसके लिए आप क्या करोगे यहां पर आप देखो C कामान कितना है यह बताईए तो आप बोलोगे सर्थ C कामान तो बार है ठीक है C कामान बार है जो सब्सक्राब है तो आप देखो डूब यहां पर कुछ नहीं लिखा है तो एक लिखा हुआ है जिसको लिखने के विजिरूट है तो अगर कभी आपके पास एक से स्कॉर थो जो अचर पद इसको आपको दो भागों में तोड़ना है कि जोड़कर साथ यानि जोड़कर साथ आने का क्या मतलब हुगा बारा को आप चार गुणा तीन लिख सकते या ने लिख सकते यह बताएं कि मुझे यह बताओ जोड़ोगो तो कितना मिले हुग 4 और 3 को जोड़ेगे तो कितना मिलेगा 4 और 3 को जोड़ने पर 7 मिल जाएगा जो आपको B है यहाँ पर middle term है तो यहाँ से आप 7x जो बीच वाल अकड़ में बीच वाले term को आप तोड़ कर ऐसे लिखोगी x square प्लस 4x प्लस 3x प्लस 12 यह जो 7x है यह मैं 7x को 4x प्रस 3x लिख दिया, और कुछ नहीं किया, इतना क्लियर है, 7x को मैं 4x प्रस 3x क्यों लिखा, क्योंकि 12 को मैं तोड़ा हूँ, 4 गुना 3 में, अब यहां से देखिएगा, अब यहां से आपको यह चीजे समझने हैं, कि आप common कैसे लिखते हो, यहां पर जो पह x square को आप लिख सकतो हूँ, x into x, तो यहां से मैं अगर x को common लो, तो आपको बचेगा x plus 4, यह समझ में आ रहा है क्या, यह जो मैं right side में लिखाओं, x into x plus 4, यह समझ में आ है कि कैसे किया, यहां से यहां, अगर समझ में आ रहा है, तो y लिखके बताइए, नहीं समझ में आ है, तो n लिखके बताइए, तो यहां पर भी x है, इसमें भी x है, तो इन दोनो x को common ले लिए, तो हमारे पास बचा x plus 4, तो यह दोनों पहले दोनों term में से x को common लोगे, तो आपको बचेगा x plus 4, अब दूसरे वाले term को देखे, 3x plus 12, तो 3x plus 12 में में से अगर 3 को मैं common ले आपके पास बची, इतने अगर आप ध्यान से देखोगे, तो आपको यहां पर भी x plus 4 देख रहा है, यहां पर भी x plus 4 देख रहा है, तो आप अगर x plus 4 को common ले लिए, तो आपको बचेगा x plus 3, तो एक x plus 4 को जब common यहां पर x बचा और यहां plus 3 बचा, तो x plus 3 बचा यही हमा यह समझ में आया कि कैसे कि करो गया कि अगर मिडिल टर्म इसको दो भागों में तोड़ा जाता है उसके बाद कॉमन लेने के बाद स्वर्वत इतना क्लियर है कि इसको मैं रिपीट कर दो कि इसको मैं रिपीट कर दो कि इसको एक वार में फिल से कर रहा हूं इसके बाद एक दूसरे उधारन से इसको कर लेगी तो आपको समझने हो जाए चलिए मैं दूसरे उधारन से ही समझा जाएगा एक पर मुझे सिर्फ इतना बताईए अनुराद एक स्क्वाइर का कोफिसियेंट यानि गुनान कितना है एक स्क्वाइर का गुनान कितना है यह बताईए लेकिन अगर सिर्फ एक स्क्वाइर लिखा हुआ है तो एक स्क्वाइर का गुनान पूछा जाएगा लेकिन अगर सिर्फ एक स्क्वाइर लिखा हुआ है तो एक स्क सब्सक्राइब एक दिख रहा है जो अचर पधे 35 इस 35 को आप दो भागों में तोड़ने की कोशिस करो कि उनको जोड़कर या घटाकर 12 आजाए ठीक है और यहां पर एक चीज और ध्यान देना है कि 35 के आगे क्या लिखा हुआ 15 को जोड़कर 12 आना होगा एक आट करके 12 आना होगा तो मुझे बता 5 इंटो 7 को है तो도 12 मिल जाएगा बस इतना अगर आपने पकड़ लिया इतना जोगा तो आपको यह question काफी आसान हो जाएगा तो बीच वाला जो टर्म है ना बारा एक्स इसको आपको लिखना होगा बारा एक्स को आप तोड़ के लिखो आप क्या लिखोगे एक्स स्क्वाइर बारा एक्स को तुम आप लिखोगे 5X प्रस 7X है ना और यह 35 इतना लिख दिया य एक सर्ण भूए चरिक है अब यहां से क्या करोगे पहला वाला को देखी पहला वाला दोनों ट्रण को देखी ations कामवच एक्स वकर्षे शरण बराएँ 7 जैस ! इसी काम्न लोग यहां बन उचे गाफ्रशहर उन जहां यहहां बरचे अब आपको दो दोनों ही में common दिख रहे हो। ख्य मस प्लम यहां भी है, और और ख्य को सर्ष say फाइब से और फ्लमा यहां लिया, एक स सफ साथ लिख दिया, तो यह हमारा अंसर आ गया. अब clear है सर ये अच्यर बाली संख्या का सर्म factorize करते हैं सर factorize किसको करते है factorize तो question तो आपका आया ये पूरा जो बहुपद है इसको factorize करना था ठीक है लेकिन जो middle term split होता है वो beach वाले term को मैं तोड़ता हूँ middle term बादा x जो था bx था इसे तोड़ा जाता है ठीक है अब ये question और कर लेते हैं अगर मैं question इस तरीके से दे दूँ ठीक है अगर मैं question इस तरीके से दे दूँ कि उनन्खंड कीजिए question है आपके पास 6x square plus x minus 12 ठीक है इस तरीके से question है इस वाद देखिए जो constant term है अगर मैं इसको बोलू x square plus bx plus c के form में अगर लिखोगे तो c के पहले क्या है constant के पहले sign कैसा है minus है ना ये आपको दिख रहा है constant term के पहले minus है ठीक है तो इस वाद आप क्या करोगी 6 और 12 को गुना करोगी 6 और 12 को आप गुना करोगी मुझे बताई 6 और 12 करोगी तो कितना मिलेगा 6 और 12 करेंगी कितना मिलेगा आप बोलोगी सब 72 मिलेगा 72 को ऐसे तोड़िए यही आपको सोचना है 72 को इस तरीके से तोड़ना है इस बार घटा कर minus subtract करने के बार एक आए यानि x आए यहाँ पर बीच वाला टर्म एक है एक से तो यहाँ पर minus होने के कारण इस वाल मैं कह रहा हूँ घटा करना में तो मुझे बताईए कोई दो factor 72 का 72 का कि उसको जो घटा कर एक आजाए यह मुझे बताईए आप 72 को कैसे कैसे तोड़ तकते हो आए एक तो 12 गुना 6 ही होगा लेकिन 12 में से 6 घटाने पर एक आ रहा है क्या क्या तो आप बोलोगे सर नहीं इससे नहीं हो पाएगा ठीक है 66 x 2 भी होता है 36 गुणा 2 करोगे तो बहत्तर आएगा 96 में से 2 घटाने पर एक आता है क्या तो बोलोगे नहीं ठीक है 9 गुणा 8 करने पर कितना मिलेगा, 9 गुणा 8 करने पर कितना मिलेगा और 9 में से 8 घटाने पर एक मिलेगा क्या हाई या ना यह बताइए यह बताइए यहां से आप बोल सकते हो कि 72 को इस वार्ट के टर्म में तोड़ूंगा तो यहां पर आपको यही सोचना पड़ता है इस 72 को मैं कैसे तो यहां आप बोलते हैं तो 72 को लिख सकते हो कि नहीं यह बताइए एक्स को लिखा अजय हर रहा है ति आपको करना क्या होता है एक्स स्क्वाइर का मुणा और कौंस्टेटर इन दोनों को गुणा करते हैं जो भी नंबर आया 72 इसको इस तरीके से तोड़ा तो आपको जोड़कर देखा जाता है कि जोड़कर लाना है ये सवाले साइम पर डिपेंड करता है अगर C हमारा मतलब constant and positive दिया हुआ है question में तो आपको जोड कर लाना होगा C यानि constant of negative है तो आपको घटा कर लाना होगा तो अभी के लिए इस question के लिए क्या है C हमारा negative है तो 12 क्या अब यह minus का sign था इसलिए मैं घटा कर ला रहा है अब देख इसको आप ऐसे लिखोगे 6x square plus 9x minus 8x minus 12 इतना clear है भीच वाले turn को में लिख दिया x को 9x plus minus 8x इतना लिख दिया और कुछ नहीं तीया ओब क्या गपरो पहले वाले turn को पहले वाले दोनों turn को देखी पहले वाले दोनों turn में कुछ एक यहां एक सबसटे से कॉममर ले लिया रेका है शे आ सथी सございます कि में आप्छा इतना के आएगा चिन लिया highway तुक प्रस तरी आया, उसके बाद, आगे की टम्स देखिए, minus x minus 12, दोनु ही negative है, तो दोनु ही अगर negative है, तो एक minus को तो मैं common ले लिया, ठीक है, minus common ले लिया, और क्या है, आठ्म और 12 में, 8 और 12 में, दोनु ही 4 दोनु ही में common है, हैनद, दोनु ही जगा 4 है, 8 में भी 4 है और 12 में भी 4 है दोनों ही का फैक्टर 4 है तो मैं 4 अगर मैं common ले लूग तो आपको क्या बचेगा 8 में से 4 common लिया तो 2 बचा और एक x भी यहाँ पर है तो यहाँ पर मैं x लिग दिया अब उसके बाद minus है लेकिन minus को तो आपने common ले लिया है तो यहाँ पर आप plus कर दोगे और 12 में से 4 common लोगे तो आपको बचेगा 3 इतना clear है कि minus charge ने common लिया तो bracket में बचा 2x प्रस 3 यह common लेने समझ में आया किस तरीके से लिया अगर इसमें कोई doubt है तो पूछ लीजेगा 2x प्रस 3 यहाँ भी दिख रहा है 2x प्रस 3 यहाँ भी दिख रहा है तो मैं इस वाद 2x प्रस 3 को common ले रहा हूँ 2x प्रस 3 को आपने common लिया तो बचा क्या यहाँ पर 3x बचा आपके पास कुछ फर्मूला नहीं दिया जाएगा सिर्फ आपके एक्जाम में ऐसे कोश्चन आएगा कि एक्स स्क्वाइब प्रस सेवें एक्स बारा को गुननखंड किजी इसको फैक्टराइज किजी और कुछ भी नहीं लिख दिया जाएगा तो आपको पकड़ना कैसे पता कैसे चलेगा कि यह वाला कुष्चन आया है नाहीं पास तो अपको यह मेठंड लगाना पड़ेगा अध्धंव विभाजन करतें असे या मिडिल स्पिटिंग करतें विडिल स्पिटिंग क्यों? इस ली तुट आ देख रहे हो कि दोनु को में बीच वाले टम को मैं तोड़ रहा था है ना तो बीच वाले टम को तोड़ देते हैं इतना प्लियर है इतनी बाते समझ में आए तो बताई यह फिर आगे वढ़ेगी तो आप फेक्टराइज कर लोगे ठीक है चली यह तो था हमारा दूसरा चैप्टर का एक कंसेप्ट लाश्ट क्लास में आपको पता है कि हम लोगों ने चौथा चैप्टर सुरू किया था दो चरवाले रैखिक समिकरन हम लोगों ने पढ़ना श्टार्ट किया था इसमें क्य सबसे पहले तो आपको यह बताएगा कि दो चरवाले रैखिक समिकरन को पहचानने के लिए सिखा था पहली चाहिए दूसरा चीज़िए आपको बताया गया था है कोई भी दो चरवाले रैखिक समिकरन पहले यह था चैरवाले रैखिक समिकरन को इस फ़र्म में आप लिख सकते हो ए बी सी का मान बता सकते हो इस पर कॉस्टन तैसा आपको यह बताया गया था कि कोई वी दो चरवाले द्यख़िक संमीकरन का कितना हल यह बताई तो आप बोलोगे यानी option 4 अंगीनत हल होंगे परिमित रुप से अनेखल होंगे तो सीधे सीधे उसका पूरा परिमीत रूप से अनेक हल होते हैं तो हल का मतलब समझ लेते हैं कि कोई भी अगर समिकरन आपके पास दिया गया है तो आप चेक कैसे करोगे कि यह हमारा हल है या नहीं मान लो आपके पास एक सम्मेकरण लिखे दिया हुआ है X PLUS Y बड़ाबर 9 तो यह सम्मेकरण दिया हुआ है यह दो चरवाला राठिक सम्मीकरण है सभी लोग को पता है क्योंकि दो वैरियेवल है राठिक है maximum power लिख रहा है एक सम्मिकरन है इसलिए दो चरवाला राकिक सम्मिकरन है अगर मैं आपसे पूछो कि क्या बिंदु 5-6 इस सम्मिकरन का हल है या नहीं तो आप बोलोगे 5-6 कहने का क्या मतलब होता है 5-6 कहने का मतलब होता है कि X का मान 5 है और Y का मान 6 है एकस का मान 5 और Y का मान 6 इसमें पूट कर दोगे इस वाले में बस डाव दोगे तो इससे आपको मिलेगा 5-6 बराबर 9 यानि आपको दिख रहा है 11 बराबर 9 यह जो लिखा हुआ यह सही लिखा हुआ यह गलत लिखा हुआ ये सही लगत यह गलत सही कभी नो के बराबर ठीके ले इघ जो है आडशिए के बराबर नहीं आया पांच छे पूत करने पर यह सटिस्फाइन नहीं किया मतलब संतूष्ट नहीं किया संतूष्ट करने का मतलब अगर आरेच्छ के बराबर नहीं आता है तो हम कहते हैं यह समिकरन को संतूष्ट नहीं किया अगर LHS RHS के बराबर आ जाता है तो हम कहेंगी समिकरन को संतुष्ट कर रहा है अब यहां से देखें तो हम सीधे सीधे यह कहा देगी कि बिंदू 5 6 मतलब X का मान 5 और Y का मान 6 जो है वो हल नहीं है अगर मैं आपसे बोलू एक दूसरा हल देकर क्या की एक्स का मान 6 5 और Y का मान 2 यह ऐसे भी नहीं लिखके दिया जाएगा आपको सिर्फ इतना लिखके देदिया जाएगा 2 7 साथ दो इस समीकरन का हल है या नहीं है या नहीं है तो आप बोलोगे blah2 लिखने का मतलब क्या हुए एक साथ है वाय का मान दो है यहां पोड़ कर दो अपको मिलेगा साथ क्लिस दो बराबर नो यानि नो बराबर नो यानि दिख रहा है कि LHs जो है वो बराबर है और साथ और why' का मान दो, इस समिकरण का घल है, ठीक है? यह समिकरण का हल है, यह clear ने? चिक करने के लिए आप सिक indem haya हा बताइए इस बताहए है हां, एक समाय का कोई भी मान ऐसा ले का जिस से हमें जोड़ने पर nine मिल जाए, ऐसा ही होगा इस्माय का कोई भी मान जो जोडने पर 9 मिल रहा है वो इस समिकरन का हल होगा बतलब आपको बताएगा न किसका सिर्फ एक ही अन्गीनत हल होगे आप कर सकतो बिंदू 5000 भी इसका हल होगा ना बिंदू 6 तिन भी इसका हल होगा दस माइनस एक भी हल होगा इसके जगह पर आप 10 रख दो य के जगह पर तो अंगीनत हल हो सकते हैं कोई फिक्स नहीं बस जोड कर नौ आना चाहिए इतना तीर है तो देखिए यह कोश्चन में इसलिए बता रहा था कि इस पर आपको अब दिया जाएगा अब यह चेक करके बताईए तो दो कुश्चन हम लोगों ने कर लिया था लाश क्लास में तो में बीद्ट का का हल नहीं ए तो आपको जो हल नहीं है वही बता गांव तो इसमें फ्म्रॉर स्कॉल आप्सल्प आइसा है क्यों हल नहीं होगा तो देखिए कौन सा लना ही कि holyyy me yeah this कौन सा सैटिस्वाइब नहीं कर रहा हे अगर मैं बिंदू यह काट की बात करो नो तो आ अब तरह क्का मान कर देखी और करें पिर चार्थ को चेक करो फिर ऑप्षेंस सी को के लीक weight फिर अप्सक्ति देखें सब्सांब नहीं है क॒ से काई नहीं कर रहें कि जो यह श्रॉब नहीं करें वह ह्ल नहीं होगा और जो हम नहीं होगा विह आपका अंशर होगा तो एक एक करके सभी options हो चेकिजिया अचले काफिलों के अंसर आ चुके हैं वेरी गूड 15 सेकंड्स और रुकेंगी फिर इसको इंट करके इसको डिस्स करूंगा तो देखें कौन सा पॉइंट ऐसा है जो इस समिक्रन का हल नहीं है तो एक्जाम में ध्यान से कुर्षिन पढ़ना है कि पूछा क्या जा रहा है हल पूछा जा रहा है या पूछा जा रहा है कि जो हल नहीं है तो टेन सेकंड्स और रुकेंगी आखरी 10 सेकंड्स और है पांच सेकंड्स पांच चार तेन दो एक चले अब मैं पोल को एंट कर दे रहा हूं अब देखिए तो अगर मैं सारी चाहें मिटा दूँ आपके पास एक सम्मेकरन दिया गया है चार ओप्सन दिये गया है पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा हल नहीं है तो आप क्या करोगी एक एक करके सभी को चेक करोगी तो मैं सबसे पहले एक आठ को चेक कर रहा हूँ औपसन नमबर एक एक को चेक कर रहा हूँ तो अपक्या करोगी एक के जगवा पर एक और य पूट कर रहा हूँ तो यहां से एगर मैं तो आप उक पाहोगी टू इन तो एक प्लस y बराबर 10 लिखाया ना 10 2 into 1 plus 8 बराबर 10 यानि आपको मिल रहा है 2 plus 8 बराबर 10 यहां से आपको दिख रहा है कि यह हमारे पास आया 10 बराबर 10 यानि हम कह सकते हैं कि LHS जो है वो RHS के बराबर आया यह ना left hand side, right hand side के बराबर आया इसलिए हम कहेंगे कि यह समिकरन को संतुष्ठ कर रहा है इसलिए एक दो क्या है इस समिकरन का हल है यह हल है तो इसलिए हमारा अंसर नहीं होगा option यह हमारा सही answer नहीं हो सकता चलिए आगे चेक करते हैं अगला option क्या है हमारे पास अगला option है 4 दो तो x का मान आप 4 रख दो y का मान आप 2 रख दो x का मान 4 y का मान आप 2 रख होगे तो क्या मिलेगा 2 x 4 प्लस y के जगा पर आप 2 रख होगे यह 10 के बराबर यानि यहां से मिला 8 प्लस 2 बराबर 10 यानि 10 बराबर 10 और यहां से फिर से आपको दिख रहा है कि LHS जो है वो RHS के बराबर आ गया तो हम कहेंगे दूसरा वाला जो option है यह भी एक हल है तो यह भी एक हल है ठीक है दूस option भी भी हमारा सही उत्तर नहीं हो सकता हमें तो वो खोजना जो हल नहीं है ठीक है अब तीसरा option में दिया गया है बिंदू 5 पांच तो पांच देने का मतलब क्या हुआ एक्स कावान 5 और य कावान 5 पूट करेगी इस equation में 2x प्लस y बराबर 10 में तो यहां से पूट करने प 15 इक्कुल to 10 आप ये बता कभी 10 के बराबर हो सकता है क्या मैं 15 इक्टेन लिखना सही होगा यह गलत होगा तो आप बोलोगे यह तो एक गलत है कि 15.10 के बराबर कैसे हो सकता है 15 .10 के बराबर कभी नहीं होगा तो हम कह सकते हैं कि LHS जो है आपका उन Conor VS ins के वराबर नहीं आया और इस 17 चे बराबर नहीं हाय तो क्या होगा कहोगी कि तो आपको होगे हमें पूछा जादा था जो हल नहीं है तो आप संसी हमारा सही उत्तर होगा बिंदु तीन चार को चेक करने के भी ज़रूत नहीं है क्योंकि आपको पता है कि यह समझ में आया यह बता है इतना कीज़ रहे हैं, तो आप चेक कर लोगे, कभी भी कोई समिकरन दिआ रहेगा, उसका हल दिआ रहेगा, तो आप चेक कर लोगे कि वो समीकरन का हल है या नहीं है, बस बिंदू को पूट कर देदा, तो आप देखिये, अगला जो कंसेप्ट है हमारे पास, इसके आग आग आपके पास एक question पूशे आता है कोई भी अगर समिकरन आपको लिखा हुआ है समझिएगा अगर मैं को एक समिकरन लिख दू दो चरवाला राखिक समिकरन एक प्रस बीवाई प्लस C बराबर जीरो के फॉर्म तो यह समिकरन मतलब एक उधारन के तौर पर मैं लिख दे रहा इसका जेमेट्रिकल मिलिंग यह होता है कि यह एक सरल रेखा को रिप्रेजेंट करता है ठीक है अब सरल रेखा को रिप्रेजेंट करता है तो आपके एक्जाम में question आता है कि यह कोई भी equation लिखके दे दिया जाएगा जैसे कि 2x-3y बराबर 12 और बोला जाएगा कि इसको graph paper पर लिखके graph paper पर बनाकर दिखाई ठीक है ऐसा question आता है इसको graph paper पर बनाकर दिखाई तो आप कैसे इसको बनाओगे यही सीखने वाले ठीक है तो चलिए सीखते है चलिए तो question है आपके सामने 9x-7y equal to 63 एक दो चरवाला राखिक समिकरन लिखकर दिया गया है इसको बोला जा रहा है कि इसका आले खिचिए मतलब graph paper पर इसको ड्रॉ कीजी ठीक है तो इसके लिए क्या करते है सबसे पहले कुछ basic बाते जो coordinate geometry यानि निर्दिसान जैनिती में आपको पता होनी चाहिए कि एक line ऐसा होता है चैती जी रेखा यानि horizontal line जिसे आप x-axis कहते हो इसे आप x-axis कहते हो एक line खड़ी रेखा होती है vertical line जिसे आप y-axis कहते हो ये सभी को पता है इसे आप y-axis करते हैं, ठीक है, x-axis और y-axis जहां पर एक दूसरे को cut करते हैं, जहां पर एक दूसरे को cut करते हैं, इस point को क्या करते हैं, इस point को मूल बिंदू करते हैं, origin करते हैं, ठीक है, origin करते हैं, मूल बिंदू करते हैं इपनी चीजे पता है इस पर कोई भी point main point नहीं करते हैं उसे origin करते हैं तो यानि मूल बिंदू करते हैं ठीक चलिए यह नाम याद रखेगा इसका coordinate भी याद रखेगा 00 पूशा जाता है आपके एक्जाम में मूल बिंदू का निर्द्रसान क्या होता है तो 00 आपको सिदे अंसर करने हैं इस पर कुछ points होते हैं जो point आपको locate करने के लिए सिखाया गया है निर्द्रसान जैमिति यानि इसके बाद मुझे यह बताईए कि अगर मैं सिर्फ एक बिंदू देदू आपको बुला जादा है कि स्ट्रेट लाइन खीशने के लिए अगर मैं सिर्फ एक बिंदू यहाँ पर बना दू तो आप बता सकते हो कि कि आपका जो इस तरफ से जाएगा तो यहाँ से उन्यक बिंदू दिया जाए ध्यांस शुनेंगा यहां पर important है अगर ऐत्त बिंदू दिया जाएगा तो आपको पता नहीं चले कि आप लाइन कैसे कईच दैशक गी हरना अपनी सकें से लाइन किस तरीकितर हो हुझ यहाँ से तो serait कशे आसकता है ऐसे भी लाइन खीचा जा सकता है तो एक बंदू से तो看 जिसे कह आपको दो बिंदू पता होना चाहिए दो बिंदू जब मेल जाएगा आपको आगर मैं X-Axis और Y-axis पे दो बिंदु बना दू ठीक है एक बिंदु यहां पर दूसरा बिंदु यहां पर अब एक लाइन डॉकर सकते हों अगर दो बिंदु पता है आपको तो यहां से आप एक लाइन बना सकते हो जो इन दोनों से पास करते हैं जाए तो सबसे पहले यह बताईए कोई भी रेखा को खीचने के लिए आपको कितने बिंदू की ज़रुवत होगी यह बताईए कम से कम कितने बिंदू चाहिए तब ही जाकर हम एक रेखा खीच सकते हैं कम से कम डूपउइंट आपको पता होने चाहिए तब यह आप खीच सकते हैं एक पॉइंट से लाइन ने खीच सकते हैं पता नहीं चलेगा कौन सा लाइन हमें खीच लाँ है तो इसको शीखते है कि अगर पुस्चेन ऐसा आज आएगा तो आप कैसे जो करो वे ठीक है मेरी स्क्रीन हो सकता अगर नहीं दिख रही है थोड़ी दिर वेट कर ले बस कुछ सेकंड वेट करना है फिर से मेरी स्क्रीन दिखेगी तो बताईए अब इस तरिम दिख रही है सब्सक्रीकों तो इक्वेशन है आपके सामने नाइन एक्स प्रस सेवन वाई इक्वल टू सिक्ष्टि तो इसको मैं यहां पर लिखती है आप लिखोगे नाइन एक्स प्लस सेवन वाई इक्वल टू सिक्ष्टि थे तिक आप देखिए यह ग्राफ पेपर है इस तरीके से आप सभी ने ग्राफ पेपर देखा आँगा यह मैं X-axis बना दिया, यह मैं Y-axis बना दिया, ठीक है, X-axis और Y-axis बना दिया, आप इस तरीके से लिखते हो, X, X-, Y, Y-, ठीक है, तो equation कहा है, 9X plus 7Y equal to 63, जब भी एगर इस टेक पर question आ जाए आपके पास, graph paper पे खिशने के लिए, आप एक बार X को जीदो ले लो, मतलब दो solution लेना है, दो हल लेना है इसका, एक बार आप X को 0 कर दोगे, एक बार Y को 0 कर दोगे, calculation easy करने के लिए, जरूरी नहीं है कि X को ही 0 करेगे, Y को 0 ही करेगे, उसी भी ले सकते हो X-command, फिर Y-command calculate कर सकते हैं, लेकिन calculation को आसान बनाने के लिए, एक बार मैं X को 0 करूंगा, एक तो एक बार अगर मैं X को 0 कर दो तो आप लिखोंगे अगर X को 0 कर रहे तो क्या हो जाएगा इसमें X का मान आप जिदो अगर पूट करोगे तो क्या मिलेगा 9 इंटो 0 प्लस 7Y एक्वल टो 63 इतना क्लियर है तो 9 इंटो 0 तो 0 हो जाएगा 0 प्लस 7Y एक्वल टो 63 यानी 7Y का मां 63 यानी Y का मां कितना आ रहा है 63 बाई 7 यानी 9 के बराबर इतना क्लियर है कि X का मान 0 और Y का मां 9 इस समीकरन का एक हल है यह बताएए एक्ष का माण 0 इस मिकरण का एक हाल ए इस समिकरण का एक हाल है इतना क्लिर है क्या जबBE 9 neat अच्छा राजू के नाम से जो बच्चे लो了吧 माइका बंद करो यह प्लीज यानि एक बिंदू मिल गए जीरो नाइन अब इतना करने के बाद एक बॉक्स बनाओंगे जब भी आपके एक्जाम में सा कोश्चन आएगा तो आप यह बॉक्स जिरूर बनाओगे यह बॉक्स जिरूर बनाओगे काफर इंपॉर्टेंट है इसका मतलब मैं समझा दे रहा हूँ भी तो आप यहां पर x लिखते हो यहां पर y लिखते हो तो इसका मतलब है जब आप x कामान आपने 0 लिया तो y कामान कितना आया 9 आया, ठीक है, जब X कमान 0 लिया तो Y कमान 9 आया, ठीक है, अब क्या करवा आप, इसको में मिटा रहा हूँ, अब Y कमान में 0 ले रहा हूँ, ठीक है, Y कमान अब में 0 ले रहा हूँ, तो अगर आप Y कमान 0 ले लोगे, तो X कमान कितना आएगा, यह बता ही, तो आप यहां से लिखोगे 9x प्रस 7 इंटो 0 बराबर 63 यहां से मिल जाएगा 9x बराबर 63 यानी x कमान कितना मिल जाएगा 63y 9 equal to 7 मतलब दूसरा हल क्या आया 7 0 ठीक है जब y 0 था तो x कमान 7 आया मतलब y जब आपने 0 रखा तो x कमान 7 आया इतना क्लियर है जब y कमान 0 रखा तो x कमान 7 आया तो दूसरा हल 7 0 आया मतलब 2 point आपको पता चल गया एक point आपको पता चल जला 09 दूसरा point आपको पता चला 70 ठीक है इतना क्लियर है 1.09 दूसरा point 70 ठीक है इन दोलू point को प्लॉट करना है तो point को कैसे plot करोगे आपको पता है कि यहां पर यहां एक सोर वाई एक्सिस इसे को cut करते हैं यह point zero होता है जिसे origin zero लिखते बताते हैं वो लिखते हैं अब यहां पर आप लिखोगे एक दो तीन चार पाच इस तरीके से यहां पर आप माइनस वन माइनस टू लिखोगे तो यहां पर आपको लिखना होगा माइनस वन माइनस टू माइनस ट्री माइनस फूर इस तरीके से आप नंबरिंग कर देते हो ठीक है और वही चाहिए यह जो है यह नेगेटिव है y-axis का तो y-axis का नेगेटिव भी ज़र होता है और जीन के नीचे की तरह है तो यहां पर आप लिखते हो माइनस एक यहाँ पर माइनस दो यहाँ पर माइनस टी ठीक है इस तरीके से आगे भी आप नंबरिंग कर सकते हो उसके बादे आपको कौन सा दो पॉइंट चाहिए एक 0-9 तो 0-9 कहाँ पर है एकस जिरो वाई में 9 यह वाला पॉइंट है यह समझ में आ रहा है यह पॉइंट हमारा 0-9 है एकस में 0-9 यानि य एकस पर सित होगा ठीक है अगला पॉइंट हमारे पास 7-0 यानि एकस में 7-y में 0 यानि एकस एकस पर होगा एकस एकस पर यह वाला पॉइंट है इस तरीके से बढ़ा दे रहा है तिक है इसको में मिला दे रहा हूँ और इस तरीके से बढ़ा दे रहा हूँ तो ऐसे आपको ट्रॉ करने के बाद दोनों ही तरफ तीर का निसान लागा होगे और इस समिकरन पर लिख दोगे कि यह समिकरन नाइन एकस प्रस सेवन वाई इक्वाल टू 63 का समिकरन है तो अब आपके पास अगर कोई भी समिकरन लिख के आएगा तो आप उसका ग्राफ प जिरो जिरो करोगे बॉर ठेकर इस सबसे पहला यपकी और बनाना लंग Pi जारूर बनाएगा तो नहीं कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो ध्यान रखेगा पेन का यूज मत कीजेगा graph paper पर, pencil का यूज करना है, ठीक है, कभी भी pen का उपयोग नहीं करना है, graph paper पर हमेशा pencil का ही यूज कीजेगा, कुछ भी graph paper पर pencil नहीं लिखना है, ठीक है, तीसरा चीज, जो भी आपका answer आदा है line, उसके उपर आप equation जरूर लिखेगा, समिकरन ये जो लिखावा है, 9x plus 7y equal to 63, ये जरूर लिखना है, ठीक है, समिकरन लिखने के बाद, जो line बना रहे हैं, उस पर arrow का निसान जरूर लगाईएगा, तीर का निसान छोड़िएगा नहीं, तो तीर का निसान भी जरूर बनाना है, ठीक है, इतनी चीज clear हुई, इतना clear है, ठीक है, अब यहां से एक concept और सीख लेते हैं, इसी graph paper से ही, उसके बाद अगला question करें, अगर मैं आपको बोलू, कि एक समिकरन है हमारे पास, x plus y equal to 8, ये दो चरवाला दाखिक समिकरन है, इतना clear है, तो ये एक सरल देखा को represent करेगा, इसका graph आप खिच सकते हैं नहीं, हाँ या ना, ये बताइए, इसका graph खिच सकते हो, ठीक है, इसका graph खिच सकते हो, मान लो अगर मैं कहूं, कि इसका हमने graph खिचा, ठीक है, अगर मैं इसका graph खिच रहा हूं, इस वाल equation की, इस वाल equation की, अगर मैं graph खिच रहा हूं, तो ये कुछ इस तरीके का आएगा, ठीक है मैं जल्दी से खीच दे रहा हूँ इस तरीके का आएगा ठीक है एक्स प्लस य बराबर आठका अब देखिए इस पॉइंट पर इस लाइन पर जो आपको दिख रहा है नहीं इस पर तो अनेकों बिंदू होगे यह द्यान दिजिएगा इस इस ट्रेट लाइन पर जितने भी बिंदू होगे इस लिए आपको बोला गया था एक दो चरवाले राखिक समिकरन के अब परिमीत रूप से अंगीनत हल होते हैं कि इस स्ट्रेट लाइन पर अंगीनत बिंदू हो सकते हैं इसे लिए इसके अंगीनत हल भी होते हैं तो यहां से एक चीज़ समझ में आ रहा है कि अगर मैं बोलू कि बिंदू पांच तीन यह ध्याद समझेगा नोट भी कर लीजेगा बिंदू समिकरन इक्स प्लस वाइ बराबर आठ का हल है तो यह सई है इतना क्लियर है इसको दूसरे भासा में ऐसे वह लिखा जा सकता है कि पांच तीन समिकरन x प्लस y बराबर 8 के आलेक ठीक है पर इस ठिट है ठीक है दो तरीके से बोला जा सकता है दोनों ही के मतलब सेव है ठीक है चार-चार भी होगा अन्य के पॉइंट होगी ठीक है तो यहां से ये दोनों जो लाइन लिखा हुआ है इसको समझनी के fokus कर लëverted ये समझा हुआ कि 5-3 समिकरन x प्लस y बराबर 8 का हल है ये बोला जाए या बोला जाए 5-3 समिकरन x प्लस y बराबर 8 के हल पर इस्थित है तो दोनों ही चीज़ें सेम है ठीक है अगर इसका हल है अगर मैं कहरा हूँ कि अगर बिंदू चार-चार ले लेते हैं चार-चार इसका अगर हल है तो इसके आलेक पर इस्थित होगा अगर इसके आलेक पर इस्थित है तो बिंदू चार-चार उसका हल भी होगा इतना क्लियर है दोनों ही बाते सेम है इतनी बाते क्लियर है तो बताईए कि अगर समिकरन का हल है तो ग्राफ पेपर पर इस्थित होगा ग्राफ पर इस्थित है तो उसका हल हो ठीक है और दोनों ही का मतलब यह हुआ अगर हल है तो इस्थित होगा और इस्थित है तो हल है इसका मतलब अगर बिंदु चार चार मैं इस पर पूट कर दू तो इसको तो पहला कुश्चन है इस टाइप का यह तो मैंने दिखा दिया कि ग्राफ पेपर हमारा कुछ इस तरीके का सोल्यूसन होगा तो कुश्चन देखिए इस तरीके का है आपके पास बोला जा रहा है बिंदू 3-4 जो है सम्मिकरन 3Y बराबर AX प्लस 7 के आलेक पर इस्थित है तो A का मान गया कीजिए मतलब इस से अमें यह समझतकता हूँना कि बिंदू 3-4 जो है 3Y बराबर AX प्लस 7 का एक हल है इतना बताईए यह समझा जा सकता है कि नहीं सम्झा जा सकता बिंदू 3-4 अगर इसके graph paper पर इस्थित है तो उसका एक हल होगा अभी बताया है कि अगर graph paper पर सिथित है तो हल हो हल है तो उसपे स्थित हो अब हल है इसका मतलब क्या हुआ समीकरन को संतुष्ट करेगा समीकरन को संतुष्ट करेगा अगर हल है तो संतुष्ट करेगा एकदम करेगा वोई भी पॉइंट अगर उसका हल है X का मान Y का मान तो उसको संतुष्ट करता है LHS RHS के बराबर आता है अब यहां से आप बोलोगे कि सब दिया गया है कि बिंदू 3-4 इस समिकरन का एक हल है इसका मतलब X का मान 3, Y का मान अगर 4 उठ कर दें तो LHS RHS के बराबर आएगा ठीक है यही बोला जा रहा है मैं repeat कर दे रहा हूँ सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि बोला question में क्या गया है question क्या बोल रहा है कि बिंदू 3-4 इस समिकरन का आलेक पर इस्थित है आलेक पर इस्थित है इसका मतलब क्या होगा बिंदू 3-4 जो है इसका एक हल होगा इस समिकरन का हल होगा दोनों इन तरीके से यज़एगा कि अगर अलेक परिस्तित है तो हल होगा हने तो इसके ग्राफ पर पर प्रिस्तित हो ठीक है यह पता करना है एक्स के जयवर पर आप 3 लिखोगे और यहां से प्लस 7 कर दोगे प्लस 7 कर दोगे प्लस 7 ठीक है इसको सोल पंदे पर क्या मिलेगा आपको 12 बराबर 3A प्लस 7 इतना क्लियर ज़िए सभी को यानि आपको मिलेगा 12 माइनस 7 बराबर 3 यानि 5 बराबर 3 और यहां से आप देख सेक्टो 3A बराबर 5 तो एक आमान आपको दिख रहा होगा 5 बटा 3 यह ना एक आमान आपको कितना दिख रहा है 5 बटा 3 इतना क्लियर है सभी को ऐसा कुश्चन आएगा तो कर लोगे कि अगर बिंदू 3 4 समी करम 3Y बराबर एक प्लस 7 का यह आल एक परिस्थित है तो एक का मान ग्याद कीजिए क्लियर है इतना कि इतनी बाते क्लियर है तो बताईए फिर आगे बढ़ेंगे तो एक कुश्चन इसी प्यादा मैं दूसरा कुश्चन दे रहा हूं त्राइ कीजिएगा इसको तो यह गर आपने समझ लिया तो यह कुश्चन काफी आसानी से हो जाएगा अगर मैं आपको ब माइनस के माइनस के वाई मैं लिख दे रहा हूं के वाई ऐसा कुश्चन आ सकते आपके पास के वाई बराबर दस के आलेक पर इस्थित है के आलेक पर इस्थित है या इसका हल है इस्थित है तो उसका हल होगा तो आप से पूँचा जारा है के कामान बताईगर ट्राइ कीजिए इसको ट्राइ कीजिए वो चैट सेक्षन में अंसर बताईगा एगर 2x-ky बराबर 10 1-3 2x-ky बराबर 10 का एक हल है दोनों ही तरीके से लिखके पूछाएगा सकता है कि इसका एक हल है या इसके आलेख पर इस्थित है तो k का मान बताईए प्राई कीजिए और अंसर बताईए k का मान क्या रहा है आपको देखिए आप क्या करोगी यहाँ से आप क्या बलोगी x का मान कितना है यतना बताई x का मान क्या है x का मान एक दिख रहा है अच्छे कुछ मेच्चो का अंसर 4 आ रहा है नितिन आपका अंसर है 4 हिमानसू का भी अंसर है 4 ठीक है, तीक है, डेक्टे हैं क्या आन्सर आने माला है, ठीक है, चलिए हर्स काई अंसर चाह्र है, ठीक है अब देखते, X का मान YES, Y का मानよね Y का मान-3 है इतना clear है, इतना समझ में आ रहे है, X का मान है, Y का मान-3 है ठीक है, यह बिंदू देख तो X का मान आप पूट कर दोगे एक, फिर K के जगह पर मैं K लिख दिया, Y के जगह पर आप माइनस तीन लिख दोगे, बराबर 10, यहां से कितना मिल रहा है आपको, यहां से आपको मिल रहा है 2 प्लस 3 के बराबर 10, ठीक है, इतना clear है, 2 प्लस 3 के बराबर 10 कितना क्लियर है माइनस माइनस प्लस हो गया 2 माइनस मिलके प्लस हो जाता है यह पता है आपको माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया अब यहाँ से कितना मिल रहा है 3 के कितने के बराबर आया 3 के 10 माइनस 2 के बराबर आया कि ER कितने के बराबर आ रहा है यानि केक कमान कितना रहा है कहम CBS इसका अगली को पिसकर बटक्व कि इसका ये इसा कुष्शन है अगल ये बता ही ज़यतो आप करल लो एक कोश्चन और दो कि किसी के अंसर सही नहीं आए थे एक कोश्चन और मैं देद रहा हूं इस वाइं ट्राइब कीजिएगा सही कर दो कि अगर बिंदू कि दो पांच तेक है समी करन ए एक्स माइनस थ्री वाई बराबर बारथ का हल है टीक है इस वार सीधे सीधे मैं लिग दिया हल है या बोल सकता हूं कि इसके समी करन कि इसके आलेक पर इस थे लुनुन ही सेंटी है तो एक आमान बताई एक आमान बताई कितना रहा है अंसर एक अमान देखिए कितना रहे 27 बटे 2 तो एक अंसर आ रहा है 27 बटा 2 ठीक है अनुराप का अंसर है 27 बटा 2 और बच्चे ट्राइ किजेगा इतना अंसर आ रहा है आपको तो हर्स का भी अंसर है 27 बटा 2 सन्नी का भी अंसर धरमवीर का अंसर 12 बाई रूट 5 12 रूट 5 रूट कहा से आएगा नितिम रूट तो नहीं आने चाहिए न कहीं भी स्क्वाइड तो आपको नहीं दिख रहा है रूट तो नहीं आएगा सीधे सीधे आपको दिखो थे रहा ना मैं माइनस पंद्रा बराबर 12 ठीक है अब यहां से 2 A कमाद कितना मिलेगा यह 12 है इस 15 को उधर ले जा रहा हूं तो क्या करेंगे इधर माइनस 15 है उधर जब ले जाओगे तो आप उसको जोड़ दोगे यह basic चीज़े ठीक है जब इधर जाएगा तो यह plus 15 हो जाएगा और 12 और 15 को जोड़ोगो तो कितना मिलेगा तो एक कमाद 27 के बराबर मिल रहे है यहां से एक कमाद कितना मिल जाएगा 27 बाइट तो यह कमाद 27 बाइट बोलोगी यह 13.5 भी बोल सकते हो दोनों ही साही होगी तो इतना क्लियर है अब समझ में आया जिनके भी अंसर गलत होंगे उनको स सही थे ठीक है इसमें कोई डाउट है आज के क्लास में तो पूछ लीजिए आज की क्लास इतना ही तक रखेंगे इसके आगे के चीज अगले क्लास में डिस्क्स करेंगे इसमें कोई भी डाउट है अभी तक में तो आप अपना माई कॉन करिए माई कॉन करके पूछ सकते हो झाल झाल